देखे बंगाल की बेटी को न्याय दिलाने के लिए एक बहुत बड़ा कदम उठाया गया है और CBI ने संदीब घोष जो TMC ममताब अनरजी की सरकार का बहुत बड़ा करीबी है उसको वित्तिय अनियमित्ताओं के लिए भरष्टाचार के लिए गिरफतार किया है पर सवाल य की आवाज को दबाओ सबूत मिटाओ और बलातकारियों को बचाओ इसी लिए इस संदीब घोष नाम के व्यक्ति पर इतने गंभीर आरोप थे बीजेपी तो दोज़ार तेई से उठा रही थी वित्य अनियमित्ताओं प्रष्टाचार ओर्गन हार्वेस्टिंग बायो घोटाला परंतु उस पर कोई आच नहीं आ पाए क्योंकि ममताव एनरजी की सरकार का सवरक्षन पराप था जब यह जगन्य हत्या रेप का मामला सामने भी आया तब भी चार घंटे के भीतर इस व्यक्ति को प्रमोट कर दिया गया इतनी इसकी पैंट और पकड़ थी आज भी गिरफतार हुआ है तो सवाल तो यह बनेगा कि ममताव एनरजी जी कब इस्तीफा देंगी ममताव इनरजी हेल्थ मुनिस्टर भी थी ममताव एनरजी हों मिनिस्टर भी थी क्या उनको नैतिक जिम्हतारी नहीं उठानी चाही उल्टा उनके विधायक उनके नेता कता हो चाहे केरला हो चाहे कन्नौज हो बेटियों के पक्ष में ये सभी लोग चुप हो चुके हैं प्रियंका वाड़ा जी भी राहूल गांदी जी भी अखिलेश आदव जी